Hello dear student, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं SSC CGL 2023 में पूछे गए क्वेश्चन को, जो कि देखिए हमारा थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन है। देखिए हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि हार्दिक होरोस्कोप, मतलब हार्दिक की जो कुंडलियां हैं सेज, वह यह बताती हैं दैट कि स्टार्स जो तारे हैं will be exercise, वो डालेंगे अ बीनीफ इन्फ्लुएंस, एक अच्छा प्रभाव ऑन his life, उसके जीवन पर। ठीक, अब इसमें देखिए एरर की बात करें तो देखिए यहाँ पे एरर जो पार्ट है वो हमारा पार्ट है ऑप्शन नंबर जो हमारा है will be exercise, इसमें प्रॉब्लम है। क्यों, क्या प्रॉब्लम है? देखिए यहाँ कह रहा है कि हार्दिक का जो हॉरोस्कोप, उसकी जो कुंडलियाँ हैं वो ये बात कहती है। अच्छा कुंडली क्या है, जैसे होता नहीं कि, अ, जन्मपत्री देख कर ये बताना कि किस पे ग्रह नक्षत्र किस पे भारी हैं कैसे नहीं, ये थोड़ा सा एक प्रोसेस होता है, मे बी आप जानते होंगे। ठीक, तो हार्दिक की जो कुंडलियाँ हैं वो बताती हैं कि जो तारे हैं वो उसके जीवन पर अच्छा प्रभाव डालेंगे। तो देखिए हम जब भी ये कहते हैं, अच्छा ये जो आया है हमारा सेंटेंस जो आया है यहाँ पेशी वाइज है, एक्चुअल में यहाँ पेशी वाइज की ज़रूरत थी ही नहीं, यहाँ भी जो होना चाहिए था वो होना चाहिए था विल, और विल के बाद होना चाहिए था यहाँ एक्सरसाइज। ठीक, जैसे एक्सरसाइज कर देंगे तो ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, राइट। अब कहेंगे ये क्यों राइट हो जाएगा, देखिए अगर देखिए सेंटेंसेस दो होते हैं, एक होता है एक्टिव और एक होता है पेशिव। ठीक, अब एक्टिव और पेशिव में थोड़ा सा अंतर समझ लीजिए। जैसा कि हमें पता है कि बेसिक स्ट्रक्चर होता है कि विल या शैल, जैसे विल या शैल के बाद अगर क्या आ जाएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, तो ये हमारा माना जाएगा कि ये हमारा एक्टिव फॉर्म है, एक्टिव वॉइस का फॉर्मेट है। ठीक, अगर यहाँ आ गया विल या शैल के बाद बी लगा के थर्ड फॉर्म आ गया तो ये हमारा पेशिव का फॉर्मेट होता है। अब ये एक्टिव और पेशिव में क्या अंतर होता है, देखिए एक्टिव में जो, जो होता है, जो सब्जेक्ट होता है, जैसे मान लीजिए सब्जेक्ट हो गया, तो जो एक्टिव में सब्जेक्ट होगा वो इस काम को करेगा, जो ये होगा इस काम को करेगा ऑब्जेक्ट के लिए। लेकिन अगर सेंटेंस सपोज करिए हमारा पेशी वाइज है तो सब्जेक्ट काम करता नहीं बल्कि सब्जेक्ट के लिए काम किया जाता है, तो सब्जेक्ट काम करता नहीं, सब्जेक्ट के लिए काम किया जाएगा। अगर हम स्टार्स will be exercise कर देंगे तो स्टार प्रभाव डालेंगे नहीं बल्कि स्टार पर प्रभाव डाला जाएगा। तो हमें पता है तारे प्रभाव इंसान के जीवन पे डालते हैं, इंसान का जीवन तारों के प्रभाव, तारों पर प्रभाव नहीं डालता। अगर किसके अकॉर्डिंग, ये जो भी पैटर्न यहाँ पे होरोस्कोप या कुंडलियाँ जो भी देखकर करते हैं कि ग्रह नक्षत्र क्या कहते हैं एक इंसान पर भारी है, इंसान ग्रह नक्षत्र पर भारी नहीं पड़ता। इसका मतलब जो सब्जेक्ट होगा वो काम करेगा। तो सब्जेक्ट कौन है, स्टार। तो स्टार जो होते हैं वो प्रभाव डालते हैं, स्टार पर प्रभाव नहीं डाला जाता। और चूंकि स्टार प्रभाव डालेगा तो उसको प्रभाव तभी डालेगा जो होगा सेंटेंस हमारा एक्टिव में, और एक्टिव के लिए विल या शैल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। चूंकि स्टार कोई आई वी तो है नहीं, चूंकि हमें पता है आई वी के साथ शैल लगाते हैं, बाकी सबके साथ हम क्या लगाते हैं, विल। तो यहाँ सेंटेंस में एक्टिव वॉइस की जरूरत थी, पेशी वॉइस की ज़रूरत नहीं थी। इसलिए जो हमारा आंसर होगा वो will exercise होगा, will be exercised नहीं होगा, क्योंकि हमें एक्टिव की ज़रूरत है, पेशिव की ज़रूरत नहीं है। और ये देखें ऑप्शन कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर ए में, तो ए नंबर पे हमारा एरर है, इसलिए ए नंबर को यहाँ पे हम टिक कर देंगे।